नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड सरकार की चौथी सालगिरह पर सात हजार युवाओं को मिलेगी नौकरी। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन 29 दिसंबर को अपनी सरकार के चार साल पूरे होने पर सात हजार युवाओं को सरकारी नौकरी का नियुक्ति पत्र सौंप सकते हैं। सीएम सोरेन ने निर्देश दिया है कि झारखंड राज्य कर्मचारी चयन आयोग के माध्यम से ली जा चुकी परीक्षाओं का जल्द से जल्द परिणाम जारी करे। जेएसएससी की ओर से वर्ष 2023 में पाँच परीक्षाएँ ली जा चुकी है। 690 पदों के लिए झारखंड प्रयोगशाला सहायक परीक्षा का परिणाम घोषित किया जा चुका है। वहीं इकतीस सौ बीस रिक्त पदों के लिए झारखंड स्नातकोत्तर प्रशिक्षित शिक्षक परीक्षा का आयोजन किया गया। वहीं पंद्रह सौ बासठ पदों के लिए झारखंड डिप्लोमा स्तर संयुक्त परीक्षा, वहीं 914 पदों के लिए झारखंड नगरपालिका सेवा संयुक्त परीक्षा और 930 रिक्त पदों के लिए झारखंड औद्योगिक प्रशिक्षण सेवा के लिए परीक्षा ली जा चुकी है। अंतिम परिणाम निकालने की तैयारी चल रही है ताकि हेमंत सरकार के चार साल पूरे होने पर सफल परीक्षार्थियों को नियुक्ति पत्र मिल सके। सीएम हेमंत का अनुपूरक बजट आज। झारखंड विधानसभा के शीतकालीन सत्र के दूसरे दिन सोमवार को सदन में हंगामे के आसार हैं। हेमंत सरकार चालू वित्त वर्ष 2023-24 का दूसरा अनुपूरक बजट पेश करेगी। पहली पाली में प्रश्नकाल के दौरान मंत्रिमंडल निगरानी, कार्मिक प्रशासनिक सुधार, गृह, कारा योजना एवं विकास विभाग और श्रम नियोजन विभाग से जुड़े प्रश्नों पर सरकार का जवाब होना है। मुख्यमंत्री ने रविवार को पत्नी कल्पना सोरेन के साथ विधानसभा परिसर का भ्रमण किया। शाम पाँच से छह बजे के दौरान वे विधानसभा में रहे। राजनीतिक गलियारे में इसे लेकर चर्चे का बाजार गर्म है। शिशु पंजी अपडेट नहीं हुई तो शिक्षकों को नहीं मिलेगी छुट्टी। झारखंड के सरकारी स्कूलों में शिशु पंजी और बाल पंजी का निर्धारण हो रहा है। शिक्षकों को स्कूल के पोषण क्षेत्र के सभी बच्चों के नाम शिशु पंजी में शामिल करने को कहा गया है। बावजूद इसके प्रगति रिपोर्ट सही नहीं है। ऐसे में स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग ने स्पष्ट किया है कि दिसंबर में अवकाश पर जाने से पहले शिक्षक शिशु पंजी अपडेट कर ले। यदि यह अपडेट नहीं हुई तो उनके अवकाश को स्वीकृति नहीं किया जाएगा। शिक्षा विभाग ने स्पष्ट किया है कि शिशु पंजी अद्यतीकरण में अपेक्षित प्रगति नहीं हो पा रही है, इसलिए शीतकालीन अवकाश के पहले शिक्षक अपने आवंटित टोले मोहल्ले का हाउस होल्ड सर्वे पूरा कर लेना सुनिश्चित करें। सभी शिक्षक शिशु पंजी अपडेट करने के बाद ही अवकाश पर जाएंगे। विशेष परिस्थिति में वे जिला शिक्षा पदाधिकारी से अवकाश स्वीकृति कराएंगे। राज्य के वित्त रहित संस्थानों में आज शैक्षणिक हड़ताल। झारखंड के वित्त रहित संस्थानों में सोमवार को शैक्षणिक हड़ताल रहेगी। न संस्थानों के ताले खुलेंगे और न ही पठन पाठन होगा। वित्त रहित शिक्षा संयुक्त संघर्ष मोर्चा के आह्वान पर दस हजार शिक्षक और शिक्षकेतर कर्मी शैक्षणिक हड़ताल पर रहेंगे।
इंटरमीडिएट कॉलेज, उच्च विद्यालयों, संस्कृत विद्यालयों और मदरसा विद्यालयों के कर्मी अनुदान की राशि चार गुना करने, राज्य कर्मी का दर्जा देने और संस्थानों में अधिग्रहण की मांग को लेकर शैक्षणिक हड़ताल करेंगे। वहीं उन्नीस दिसंबर को Jharkhand विधानसभा के समक्ष विशाल धरना होगा। इसमें राज्य भर के वित्त रहित शिक्षक व शिक्षकेतर कर्मी भाग लेंगे। मोर्चा के सुरेंद्र झा और रघुनाथ सिंह ने बताया है कि डिग्री कॉलेजों के चौगुना अनुदान की अधिसूचना जारी हो गई है, लेकिन स्कूल व इंटर कॉलेज की अधिसूचना अब तक जारी नहीं हुई है। सरकारी विद्यालयों में 20 से होगी अर्धवार्षिक परीक्षा। राज्य के सरकारी विद्यालयों में अर्धवार्षिक परीक्षा 20 दिसंबर से शुरू होगी। यह परीक्षा कक्षा एक से आठ तक के बच्चों के लिए होगी। परीक्षा 23 दिसंबर तक दो पालियों में ली जाएगी। परीक्षा को लेकर जिलों को प्रश्न पत्र उत्तर पुस्तिका भेज दी गई है। परीक्षा के आयोजन को लेकर जेसीईआरटी द्वारा सभी जिलों को आवश्यक दिशा निर्देश भी भेज दिया गया है। कक्षा एक के बच्चों के लिए मौखिक परीक्षा होगी। वहीं कक्षा दो से आठ तक की परीक्षा में वस्तुनिष्ठ, लघु उत्तरीय तथा दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे। कक्षा एक से पाँच तक के सभी विषयों की परीक्षा साठ साठ अंक की होगी। वहीं कक्षा छः से आठ में गणित, विज्ञान व सामाजिक विज्ञान की परीक्षा पचास पचास अंक एवं दस अंक के प्रोजेक्ट वर्क होंगे। शेष विषय की परीक्षा साठ अंक की होगी। चालीस अंक आंतरिक मूल्यांकन के आधार पर दिए जाएंगे। वहीं परीक्षा फल इस माह के अंत तक जारी कर दिया जाएगा। रिजल्ट की जानकारी ई विद्यावाणी पोर्टल पर ही अपलोड करने को कहा गया है। सभी जिलों को परीक्षा के बाद प्रतिदिन खैरियत रिपोर्ट जेसीईआरटी को देने को कहा गया है। 18 से 20 दिसंबर तक राज्य में चलेगी शीतलहरी, येलो अलर्ट जारी। मौसम विभाग ने पूर्वानुमान किया है कि राज्य के करीब करीब सभी जिलों में 18 से 20 दिसंबर तक शीतलहरी चलेगी। इसको लेकर मौसम केंद्र ने येलो अलर्ट जारी किया है। इस दौरान राजधानी रांची का तापमान 2 से 3 डिग्री सेल्सियस गिर सकता है। अभी राजधानी का न्यूनतम तापमान 8 डिग्री सेल्सियस के आसपास है। यह गिरकर 6 डिग्री सेल्सियस के आसपास रह सकता है। ग्रामीण क्षेत्रों में न्यूनतम तापमान इससे भी 2 से 3 डिग्री सेल्सियस तक नीचे जा सकता है। अधिकतम तापमान 21 से 23 डिग्री सेल्सियस के बीच हो सकता है। वहीं मौसम केंद्र ने इसको लेकर सतर्क रहने को कहा है। 22 दिसंबर तक आकाश साफ रहेगा। वहीं रविवार को कांके और मैक्लुस्कीगंज का न्यूनतम तापमान 5 डिग्री सेल्सियस रहा है। धनबाद के उपभोक्ताओं को नए साल से व्हाट्सएप पर मिलेगा बिजली बिल। नए साल से धनबाद के उपभोक्ताओं को मोबाइल पर ही बिजली बिल मिलेगा। उपभोक्ताओं को व्हाट्सएप पर बिजली बिल भेजने की तैयारी है। इसके लिए Jharkhand बिजली वितरण निगम limited Android based billing software लाने की तैयारी में है। जेबीवीएनएल अधिकारियों के अनुसार दिल्ली की कंपनी को सॉफ्टवेयर तैयार करने की जिम्मेदारी सौंपी गई है।
निर्माण कार्य भी अंतिम चरण में है। अधिकारियों ने नए साल के मार्च माह से योजना शुरू होने का दावा किया है। बता दें, अब तक बिलिंग एजेंसी के ऊर्जा मित्रों के घर व प्रतिष्ठानों में जाकर बिल निकालते हैं। घर प्रतिष्ठान में लगे बिजली के मीटर में यूनिट रीडर के आधार पर बिल निकाला जाता है। ऐसे में कई बार घर व प्रतिष्ठान के बंद रहने से लोगों को बिजली बिल नहीं मिल पाता। नई व्यवस्था लागू होने से उपभोक्ताओं को आसानी से उनके मोबाइल पर ही बिल मिल जाएगा। गिरिडीह में गरीबों के बीच बांटने वाले 26 करोड़ से अधिक के अनाज की कालाबाजारी। जन वितरण प्रणाली के माध्यम से गिरिडीह जिले में गरीबों में बंटने वाले अनाज की कालाबाजारी का मामला सामने आया है। 26 करोड़ रुपए से भी ज्यादा का अनाज काले बाजार में बेच दी जाने की आशंका जताई जा रही है। दिशा की बैठक में कालाबाजारी का मामला कई बार उठने पर डीसी नमन प्रियेश लकड़ा ने कमेटी गठित कर गोदाम का भौतिक सत्यापन कराया। सत्यापन में जो बात सामने आई है वह काफ़ी चौंकाने वाली है। एक रिपोर्ट के अनुसार छियासी हज़ार नौ सौ नब्बे पॉइंट छः आठ क्विंटल अनाज का लेखा जोखा जिला प्रशासन को नहीं मिल रहा है। इसमें से इक्यावन हज़ार छः सौ पैंतीस पॉइंट आठ पाँच क्विंटल चावल और पैंतीस हज़ार तीन सौ चौवन पॉइंट आठ तीन क्विंटल गेहूँ है। यह अनाज कहाँ है, इसका क्या हुआ, इसका खुलासा जाँच कमेटी ने अभी तक नहीं किया है। केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा बोले, मोदी की गारंटी पर जनता को भरोसा। झारखंड के खरसावां के बिट्टापुर व चिलकू पंचायत सचिवालय में रविवार को विकसित भारत संकल्प यात्रा के तहत कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम को संबोधित करते हुए केंद्रीय मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दो हज़ार सैंतालीस तक जिस विकसित भारत की परिकल्पना की है, उसे साकार करने में हम सभी देशवासियों की महत्वपूर्ण भूमिका होगी। उन्होंने विकसित भारत संकल्प यात्रा की शुरुआत की थी, जिसका उद्देश्य ऐसे लोगों तक पहुंचना है जो अब तक सरकार की योजनाओं से नहीं जुड़ पाए हैं, ताकि मोदी की गारंटी वाली योजना का लाभ शत प्रतिशत लोगों को मिल सके। उन्होंने कहा है कि भारत विश्व की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गई है। दुनिया में भारत का डंका बज रहा है। उन्होंने कहा कि एक भारत श्रेष्ठ भारत की परिकल्पना को साकार करना है। देश की जनता मोदी की गारंटी पर भरोसा जता रही है। JSSC CGL परीक्षा से पहले पचासी हजार आवेदन रिजेक्ट। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग ने JSSC CGL 2023 परीक्षा से संबंधित एक और नोटिफिकेशन जारी किया है। इस बार आयोग ने पचासी हजार से अधिक अभ्यर्थियों के आवेदन को रिजेक्ट कर दिया है। अब ये अभ्यर्थी झारखंड सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 नहीं दे सकेंगे। आयोग ने अलग अलग आधार पर इनके आवेदन को अस्वीकार किया है। इनमें से अंठावन हजार सतहत्तर अभ्यर्थी ऐसे हैं जिन्होंने केवल रजिस्ट्रेशन करके छोड़ दिया था।
सांसद दीपक प्रकाश ने दी मुख्यमंत्री को इस्तीफा देने की सलाह। Jharkhand प्रदेश भारतीय जनता पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष और राज्यसभा सांसद दीपक प्रकाश ने कई मुद्दों पर अपनी बातें रखी। उन्होंने कहा है कि हेमंत सोरेन की सरकार कोई न कोई बहाना बनाकर 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति को राज्य में लागू नहीं करेगी। दीपक प्रकाश ने कहा है कि युवाओं को नौकरी और रोजगार देने में पूरी तरह विफल मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को अपने वादे के अनुसार मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा देना चाहिए और राजनीतिक से संन्यास भी ले लेना चाहिए। राज्यसभा सांसद और Jharkhand प्रदेश भाजपा के पूर्व अध्यक्ष दीपक प्रकाश ने कहा है कि कैबिनेट की बैठक बुलाकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति को लागू करने से किसने रोका। दीपक प्रकाश ने कहा है कि सरकार की मंशा ठीक नहीं है और वह किसी न किसी तरह से इस मुद्दे को लटकाए रखना चाहती है। राज्यपाल ने कश्मीरी युवाओं को विविधता में एकता का दिया संदेश। Jharkhand की संस्कृति से अवगत होने के लिए कश्मीर से रांची पहुंचे युवाओं ने राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से मुलाकात की। इस दौरान राज्यपाल ने युवाओं को बेहतर भविष्य के लिए शुभकामनाएं दी और विविधता में एकता का संदेश दिया। कश्मीरी युवा आदान प्रदान कार्यक्रम के तहत कश्मीर से युवाओं की टोली रांची पहुंची है। बता दें, कश्मीरी युवा आदान प्रदान कार्यक्रम के तहत कश्मीर से आए 122 युवाओं ने रविवार को Jharkhand के राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन से राजभवन में मुलाकात की। इस दौरान वतन को जाने की थीम पर जम्मू कश्मीर से आए युवाओं से संवाद करते हुए राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन ने कहा है कि भारत में भांति भांति की संस्कृति है, सभी राज्यों की अपनी एक विशेष पहचान है, लेकिन भारत के लोगों को सभी राज्यों की विशेषताओं को जानना चाहिए। सीएम हेमंत आज हजारीबाग में 536 करोड़ के परियोजनाओं का करेंगे शिलान्यास। हजारीबाग में सोमवार को सीएम हेमंत सोरेन सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शामिल होंगे। इसे लेकर जिला प्रशासन की ओर से इचाक के बोधीबागी मैदान में आयोजित सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में सीएम के आगमन को लेकर सभी आवश्यक तैयारियां पूरी कर ली गई है। सीएम यहां 536 करोड़ की लागत से बनने वाली कुल 334 विकास योजनाओं का शिलान्यास करेंगे। आयोजन को लेकर पूर्व संध्या इचाक प्रखंड के प्रखंड के बोधी बागी मैदान में प्रशासनिक तैयारी को लेकर उपायुक्त नैसी सहाय ने समीक्षा बैठक की। आवास, कपड़ा, मनरेगा व गुरुजी क्रेडिट कार्ड के लिए अधिक आवेदन। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम के तहत 24 नवंबर से पंचायतों में लग रहे शिविरों में अब तक 41 लाख से अधिक आवेदन आए हैं। इनमें से लगभग दस हजार आवेदनों का निष्पादन कर दिया गया है। 30 लाख आवेदन निष्पादन की प्रक्रिया में है। अबुआ आवास, कपड़ा, मनरेगा और गुरुजी क्रेडिट कार्ड के लिए अधिक आवेदन आए हैं। सरकार की फोकस योजनाओं के लिए सत्ताईस पॉइंट चार तीन लाख आवेदन प्राप्त हुए हैं। इनमें से दो पॉइंट छः जीरो लाख आवेदन का निष्पादन कर दिया गया। वहीं चौबीस पॉइंट आठ चार लाख आवेदन निष्पादन की प्रक्रिया में है। लाभार्थी योजना से संबंधित पाँच पॉइंट आठ छः लाख आवेदनों में से दो पॉइंट चार चार लाख का निष्पादन कर दिया गया। वहीं शेष प्रक्रियाधीन में है। On the spot distribution scheme के तहत छः पॉइंट सात चार लाख आवेदन सरकार को प्राप्त हुए हैं। इनमें से पाँच लाख आवेदनों का मौके पर निष्पादन भी किया गया है।
प्री प्राइमरी में खेल खिलौने से शिक्षा। Jharkhand शैक्षिक अनुसंधान सह प्रशिक्षण परिषद और यूनिसेफ की ओर से Jharkhand की सभी डाइट फैकल्टी के लिए पाँच दिवसीय प्रशिक्षण कार्यशाला का आयोजन किया गया। इसमें खेल आधारित शिक्षण कार्यक्रम, बाल वाटिका की क्लास संचालिका करने वाले स्कूलों के शिक्षकों को शैक्षणिक संवर्धन में सहयोग करने के लिए प्रशिक्षण दिया गया। बताया गया कि प्री प्राइमरी में खेल और खिलौने के जरिए कैसे शिक्षा दी जाए। सभी जिलों की डाइट फैकल्टी द्वारा राज्य में बाल वाटिका के संचालन के लिए सभी संदर्भ सामग्री का निर्माण किया गया। इसका उपयोग बाल वाटिका के लिए किया जाना है। प्रशिक्षण में विक्रमशिला एजुकेशन सोसाइटी कोलकाता से आई प्रशिक्षक रीति मुखर्जी और यूनिसेफ के संजीव कुमार ने पाँच दिनों के लिए सभी विषयों को विभिन्न गतिविधियों के माध्यम से कार्यक्रम पूरा कराया। बीजेपी विधायक हंगामा करे तो निलंबन हो। कांग्रेस के विधायक डॉक्टर इरफान अंसारी ने कहा है कि Jharkhand विधानसभा का शीतकालीन सत्र छोटा है, विपक्ष इसे अच्छे से चलने दे। सोमवार को सत्र का दूसरा दिन है। वहां भाजपा विधायकों से आग्रह कहना चाहते हैं कि सदन की गरिमा को बनाए रखें और सदन को सुचारू रूप से चलने दे। जनता बड़े ही उम्मीद और विश्वास के साथ हमें सदन भेजती है, लेकिन भाजपा के विधायकों का आम जनता के सवालों में कोई लेना देना नहीं। भाजपा वाले कभी भी सदन को नहीं चलने देना चाहते, जानबूझकर कार्रवाई में बाधा डालने का काम करते हैं। डॉक्टर इरफान अंसारी ने विधानसभा अध्यक्ष से आग्रह किया है कि जिस प्रकार लोकसभा स्पीकर ने हंगामा करने के आरोप में कांग्रेस सदस्यों को निलंबन किया, ठीक उसी प्रकार Jharkhand विधानसभा की कार्रवाई में अगर भाजपा के विधायक हंगामा करते हैं तो उन्हें भी निलंबित कर दिया जाए। दुमका में 22 को धरना प्रदर्शन करेंगी विद्यालय की रसोइयाँ। मानदेय बढ़ोतरी समेत पुरानी मांगों को लेकर 22 दिसंबर को दुमका में Jharkhand विद्यालय रसोईया संघ के बैनर तले मध्याह्न भोजन तैयार करने वाली विद्यालय रसोईयाएं जोरदार तरीके से धरना प्रदर्शन करेंगी। इसे सफल बनाने को लेकर सरैयाहाट प्रखंड परिसर में संघ की प्रखंड इकाई की बैठक प्रियंका देवी की अध्यक्षता में आयोजित की गई। इसमें जिला महासचिव भंडा बास्की उपस्थित थे। बैठक में श्री बास्की ने बताया कि स्कूली शिक्षा विभाग एवं साक्षरता विभाग, Jharkhand राज्य मध्याह्न भोजन योजना प्राधिकरण के पदाधिकारियों व Jharkhand राज्य विद्यालय रसोईया संघ एवं अन्य संगठनों के नेताओं के साथ तीन अगस्त 2023 को प्रोजेक्ट भवन रांची में बैठक आयोजित कर रसोईया के मांगों पर सहमति से लिखित समझौता हुआ था।